Hello students, welcome back to our channel. Tehsil welfare officer exam के लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो ये शुरू करते हैं वीडियो। पहला प्रश्न है, which player from Himachal got the first Padma Shri award? और ऑप्शंस हैं Vijay Kumar, Suman Rawat, Charanjit Singh and Ajay Kumar. The right answer है option C, that is Charanjit Singh. 1964 में इन्हें पद्म श्री अवार्ड से नवाजा गया था। काफ़ी फेमस हॉकी प्लेयर रहे हैं ये हिमाचल प्रदेश के और ये ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट भी रह चुके हैं। हॉकी में 1964 में इंडियन टीम ने गोल्ड मेडल जीता था और उसके ये कैप्टन थे। अगला प्रश्न है, what was the total area of Himachal Pradesh in 1948? Options are 10451 square miles, 10541 square miles, 10415 square miles and 27068 square miles. And the right option is option A, that is 10451 square miles. 1948 में जब हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ था तो उस समय चार ज़िले बनाए गए थे हिमाचल प्रदेश के। उन चार ज़िलों का जो टोटल एरिया था वो था 10451 स्क्वायर माइल्स और वो चार ज़िले थे Mahasu, Mandi, Sirmaur and Chamba district. Students, बहुत जल्द Helios Coaching की नई पब्लिकेशन हेलियोस 60 मार्केट में आने वाली है। आप HAS Mains की टेस्ट सीरीज़ और Tehsil Welfare Officer PRE की टेस्ट सीरीज़ भी ऑनलाइन ले सकते हैं Helios Coaching की। काफ़ी अट्रैक्टिव प्राइस में दोनों ये टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल है। स्क्रीन पे दिए नंबर पे कॉल करके आप इन्हें आज ही प्राप्त कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, Kashang hydroelectric power project is located in which district? Options are Kinnaur, Chamba, Lahaul Spiti and Kullu. तो इसका राइट आंसर है किन्नौर। 243 मेगावाट का ये प्रोजेक्ट काशंग रिवर के ऊपर लगा है। Himachal Pradesh power corporation limited का ये प्रोजेक्ट है। काशंग रिवर सतलुज रिवर की ट्रिब्यूटरी है और ये प्रोजेक्ट पोवारी डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में स्थित है। अगला प्रश्न है, who is the author of the book Malana Janpad? And the options are Narendra Kumar, Mian Govardhan Singh, Lalchand Prarthi and Ganesh Singh. तो right answer is option A, that is Narendra Kumar. अगला प्रश्न है, with which region of Himachal Bakhyang dance is associated? And the options are Kinnaur, Sirmaur, Lahaul Spiti and Kullu. तो ये जो डांस है बख्यांग, ये किन्नौर जिले से संबंध रखता है। अगला प्रश्न है, Darang Ghati wild life sanctuary Himachal Pradesh के किस शहर शहर के किनारे स्थित है? ऑप्शंस हैं रामपुर, भुंतर, नाहन एंड पालमपुर। तो इसका राइट आंसर है रामपुर। 1964 में ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी एस्टेब्लिश हुई थी और इसका टोटल एरिया है 167 किलोमीटर स्क्वायर।
स्टूडेंट्स, Helios Coaching की HAS Mains की पब्लिकेशन हीलियोस 270 भी अब मार्केट में अवेलेबल है। इसी के साथ हमने स्क्रीन पे अपने बुक सेलर्स की लिस्ट आपसे शेयर की है, तो अपने नियरेस्ट बुक स्टोर में जाके हमारी पब्लिकेशन जो है आप आज ही प्राप्त कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, which raja shifted the capital of Kahlur from Kot Kahlur to Sunhani? Options are Raja Sultan Chand, Raja Ratan Chand, Raja Vikram Chand and Raja Kalyan Chand. तो राइट ऑप्शन है इसका option D, that is Raja Kalyan Chand. अगला प्रश्न है, who was the grandson of Rani of Bushahr who later became the king of Suket? आपको बताना है रानी ऑफ बुशहर का कौन आ, कौन पोता था जो बाद में चल के सुकेत का राजा बना था। तो ऑप्शंस हैं राजा श्याम सेन, राजा लक्ष्मण सेन, राजा गरुड़ सेन एंड राजा कल्याण सेन। तो इसका राइट ऑप्शन है राजा गरुड़ सेन, जो ऑप्शन सी है। 1721 में इन्हें सुकेत का राजा बनाया गया था और इन्होंने सुकेत की राजधानी बनेड़ इस्टेब्लिश की थी, जो आज के समय में सुंदरनगर शहर के नाम से फेमस है, जो डिस्ट्रिक्ट मंडी में स्थित है। अगला प्रश्न है, in which year Moorcroft visited Sujanpur and stay at the court of Maharaja Sansar Chand? Options हैं 1815, 1824, 1809 एंड 1820। तो राइट आंसर है ऑप्शन डी, that is 1820। 1820 में मूरक्रॉफ्ट ने सुजानपुर का दौरा किया था और वो महाराजा संसार चंद के महल में रुके थे। संसार चंद के भाई फतेह चंद, जो काफ़ी लंबे अरसे से बीमारी से परेशान थे, बीमार थे, उनको मूरक्रॉफ्ट ने ठीक किया था और बीमारी से ठीक होने के बाद फतेह चंद ने मूरक्रॉफ्ट को अपना गॉड ब्रदर बना लिया था। अगला प्रश्न है, in which district of Himachal Pradesh Sajo Lohri festival is celebrated? Option है कुल्लू, मंडी, किन्नौर एंड लाहौल स्पीति। तो इसका राइट आंसर है option C, that is Kinnaur. Kinnaur जिले में साजो लोहड़ी फेस्टिवल जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। अगला प्रश्न है, in which year Himachal Vikas Congress party was found by Pandit Sukhram of district Mandi? Options हैं 1994, 95, 96 एंड 97। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, that is 1997। 1997 में पंडित सुखराम ने हिमाचल विकास कांग्रेस पार्टी का गठन किया था, जो बाद में और इस पार्टी का विलय जो है हिमाचल प्रदेश कांग्रेस में कर दिया गया था। नाइनटीन सेवन में ये पार्टी अस्तित्व में आई थी और पंडित सुखराम सेंटर में टेलीकॉम मिनिस्टर भी रह चुके हैं।
अगला प्रश्न है, who is the author of the book Bilaspur की कहानी? ऑप्शंस है शांता कुमार, आनंद चंद, अक्षर सिंह एंड लालचंद प्रार्थी। तो इसका राइट आंसर है option C, that is Akshar Singh. Students, Helios coaching एक और पब्लिकेशन हिमाचल 360 भी मार्केट में अवेलेबल है। हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में किताब अवेलेबल है। अगर आप Tehsil Welfare Officer Exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हिमाचल का पार्ट आप इस किताब से प्रिपेयर कर सकते हैं। काफ़ी हेल्पफुल ये बुक रहेगी आपको हिमाचल पार्ट के लिए। अगला प्रश्न है, इन चंबा सैर की Sankranti is celebrated on the first day of which month? Options है श्रावण, कार्तिक, माघ एंड असौज। तो राइट आंसर है option D, that is Asoj. Chamba में सैर की संक्रांत जो है असौज महीने के पहले दिन मनाई जाती है। अगला प्रश्न है, in which month Shimla international festival is celebrated? Options है अप्रैल, मई, जून एंड जुलाई। तो इसका राइट आंसर है option C, that is June. June माह के पहले सप्ताह में शिमला का इंटरनेशनल समर फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है और इकलौता फेस्टिवल है हिमाचल प्रदेश का जिसे इंटरनेशनल स्टेटस प्राप्त है। तो स्टूडेंट्स, ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। Please like, share, subscribe our channel. आपके सुझावों का हमें इंतज़ार रहेगा। Thank you and all the best.